मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं वाहन खरीदने के लिए अप्रैल 2024 में कौन-कौन से दिन शुभ रहने वाले हैं, किन-किन शुभ दिनों में, शुभ तिथियों में, शुभ समय में आप अपने वाहन को खरीद सकते हैं। वाहन आपका किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की साइकिल भी हो सकती है, किसी की motorcycle, car, jeep, bus, truck, tractor, कुछ भी हो सकता है। लोग अपनी अपनी क्षमताओं के अनुसार अपना अपना वाहन खरीदते हैं, लेकिन जो लोग भी वाहन खरीदते हैं उनमें उनकी बहुत सारी गाड़ी कमाई लगती है और ज़्यादातर लोग तो आजकल लोन लेकर भी वाहन खरीदते हैं। ऐसे में जब पूरे परिवार के साथ उस वाहन में आप यात्रा करते हैं तो अच्छे मुहूर्त में ही वाहन खरीदना चाहिए, ताकि उसके अच्छे अच्छे परिणाम ही हमें देखने को आगे को मिले। बुरे परिणाम की चर्चा भी नहीं करनी चाहिए, सिर्फ समझ लेना चाहिए। अच्छे समय में ही वाहन को खरीदना चाहिए। आपको मुहूर्त अप्रैल 2024 के मैं बताना आरंभ करूं उससे पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन-किन परिस्थितियों में तो भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए, वो आप नोट कर लीजिए। पहला, शनिवार और मंगलवार। वार में दो ऐसे वार हैं जिनमें मुहूर्त नहीं बनता है कोई भी, तो इसमें कोई भी वाहन नहीं खरीदना चाहिए। दूसरा, राहु काल हर रोज आता है कुछ समय के लिए। आपको पंचांग के वीडियो में, राशिफल के वीडियो में अपने चैनल पे मिलता रहता है। एक दिन पहले ही कल का पंचांग आप जान सकते हैं शाम के 4 बजे। उसमें आप जान पाएंगे कल कितने बजे राहु काल है। राहु काल का जो समय है ना, उस समय में वाहन खरीदने से बचें। अब कुछ लोग यहाँ कंफ्यूजन में आ जाते हैं। वाहन का खरीदना अर्थात जब आपको वाहन शोरूम से मिल जाए तब आप सही मायने में उस वाहन के मालिक बनते हैं। किसी प्रकार का बयाना दे देना, बुकिंग करा लेना, उससे आप मालिक नहीं बनते हैं। वो सब भी अच्छे मुहूर्त में होना चाहिए, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण है, जब आप गाड़ी रिसीव करते हैं ना, तो अमुक गाड़ी के आप मालिक बनते हैं और मालिक बनना ही एक अच्छे मुहूर्त में चाहिए। तो राहु काल में गाड़ी शोरूम से उठाना लें, ये बात का जरूर ध्यान रखें। भद्रा, भद्रा समय समय पे आते रहता है, यानी कि विष्टिकरण, इसकी भी जानकारी आपको हमारे चैनल पे राशिफल के और पंचांग के वीडियो में मिलती रहती है। तो भद्रा यानी कि विष्टिकरण में भी कभी वाहन भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए। चौथा, आपकी राशि से चंद्रमा जब चौथे, आठवें या बारहवें भाव में हो तब भी आपको उस दिन वाहन खरीदने से बचना चाहिए। मान लीजिए अमुक दिन बहुत ही अच्छा मुहूर्त है, लेकिन मेरी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में है, तो सबके लिए तो अच्छा मुहूर्त है, लेकिन मुझे उस दिन उस मुहूर्त में वाहन खरीदने से बच जाना चाहिए, मुझे उस दिन नहीं खरीदना चाहिए। ऐसे वाहन हानि कराते हैं आगे चल के। इसके अलावा पंचक जब से जब तक चले तब तक भी वाहन नहीं खरीदना चाहिए। हालांकि बुधवार और गुरुवार से आरंभ होने वाले पंचक ज़्यादा प्रभावी नहीं होते हैं। इस बार संयोग से गुरुवार से ही पंचक आरंभ हो रहे हैं, तो इसमें आप खरीद भी सकते हैं। फिर भी मैं पंचक आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ अप्रैल माह में कब से कब तक रहने वाला है। गुरुवार 4 अप्रैल 2024 को रात्रि के तीन बजकर बाईस मिनट से पंचक आरंभ होगा और इसकी समाप्ति मंगलवार 9 अप्रैल 2024 को सुबह के आठ बजकर आठ मिनट पर होने वाला है।
तो चूंकि ये पंचक गुरुवार से आरंभ हुआ है तो गुरुवार और बुधवार से आरंभ होने वाले पंचक प्रभावी नहीं होते, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इसमें आप खरीद भी सकते हैं। आइए अब मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं जो कि अप्रैल 2024 में पड़ने वाले हैं। इस अप्रैल 2024 में कुल पाँच मुहूर्त पड़ेंगे। अगर आपको इन पांचों में से कोई भी मुहूर्त सूट ना करे या अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति को देखते हुए आप मुहूर्त व्यक्तिगत तौर पर निकलवाना चाहते हैं या फिर अपने जिले के अनुसार अपने लिए स्थानीय मुहूर्त चाहते हैं, अपनी सुविधा के अनुसार मुहूर्त चाहते हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करना है और व्हाट्सएप करना है, कॉल नहीं करना है, व्हाट्सएप करना है। व्हाट्सएप पे लिखना है Vahan Muhurt, इतना ही लिखना है। हमारी तरफ से आपको मैसेज आ जाएगा, उसमें जानकारी रहेगी क्या क्या चीज़ें आपको बतानी है। यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर अपने लिए व्यक्तिगत तौर पे Vahan Muhurt निकलवा सकते हैं, सब चीज़ों को देखते हुए। आइए अब मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। पहला जो शुभ मुहूर्त रहेगा वो गुरुवार चार अप्रैल 2024 को रहने वाला है। तिथि क्रमशः दसवीं और एकादशी रहने वाली है। नक्षत्र क्रमशः श्रवण और धनिष्ठा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा दिन के ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर रात्रि के तीन बजकर बाईस मिनट तक। तो दिन के तीन बजकर छत्तीस मिनट से लेकर रात्रि के तीन बजकर बाईस मिनट तक तो शोरूम खुला नहीं रहेगा। तो दिन के ग्यारह छत्तीस से लेकर जब तक शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। लेकिन दो चीज़ों का यहाँ पे ध्यान रखना आवश्यक है। राहु काल का ध्यान रखना आवश्यक है और अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति चौथे, आठवें या बारहवें ना हो, ये ध्यान रख लीजिएगा। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा वो शुक्रवार बारह अप्रैल 2024 को बनेगा। इस दिन तिथि क्रमशः चतुर्थी और पंचमी रहने वाला है। नक्षत्र क्रमशः रोहिणी और मृगशिरा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा शाम के चार बजकर उनचास मिनट से लेकर अहोरात्रि तक, अर्थात शाम में चार उनचास से लेकर आपके यहाँ जब तक शोरूम खुला रहे तब तक आप वाहन खरीद सकते हैं। यहाँ भी राहु काल और अपनी चंद्रमा से राशि की स्थिति का देखना आवश्यक है। तीसरा शुभ मुहूर्त बनेगा रविवार 21 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः त्रयोदशी और चतुर्दशी रहने वाला है। नक्षत्र क्रमशः उत्तरा फाल्गुनी और हस्त रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा शाम के पाँच बजकर बारह मिनट से लेकर रात्रि के बारह बजकर चौवन मिनट तक। यहाँ भी शाम के पाँच बारह के बाद अगर आपके यहाँ शोरूम खुला रहता है तो आप वाहन खरीद सकते हैं। ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, जब कम समय के लिए मुहूर्त बने तो क्या करना चाहिए? जैसे शाम में पाँच बारह के बाद मुहूर्त है तो हमें पहले ही पहुंच जाना चाहिए, दिन में एक बजे दो बजे ही पहुंच जाना चाहिए और सारा काम अपना इस प्रकार से करवा लेना चाहिए कि पाँच बारह के बाद आपको वाहन मिल जाए। बस इतना ध्यान रखना चाहिए। चंद्रमा से लेकिन अपनी राशि का ध्यान यहाँ भी रख लीजिएगा। चौथा शुभ मुहूर्त बनेगा बुधवार 24 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः प्रतिपदा रहने वाली है, नक्षत्र क्रमशः स्वाति और विशाखा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण सूर्योदय से अहोरात्रि तक, अर्थात जब से जब तक शोरूम आपके यहाँ खुला रहे वाहन खरीद सकते हैं। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रखेंगे, राहु काल भी आएगा दिन में और चंद्रमा से अपनी राशि की स्थिति का ध्यान रखना आवश्यक है।
पांचवा शुभ मुहूर्त और इस माह का अंतिम जो शुभ मुहूर्त बनेगा वो बनेगा शुक्रवार 26 अप्रैल 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः द्वितीया और तृतीया रहने वाला है, नक्षत्र क्रमशः अनुराधा और ज्येष्ठा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण सूर्योदय से लेकर शाम के छह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहने वाला है। अर्थात जब से आपके यहाँ शोरूम खुले तब से लेकर शाम के छह बजकर सत्ताईस मिनट तक आप वाहन खरीद सकते हैं। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रखना आवश्यक है। राहु काल पूरे दिन में आएगा और चंद्रमा से आपकी राशि की स्थिति का ध्यान यहाँ भी आवश्यक है रखना। तो मित्रों, मुझे उम्मीद है अब आप एक अच्छे मुहूर्त में ही अपने वाहन को खरीदेंगे ताकि इसका लाभ आप और आपके परिवार के लोग उठा पाएंगे भरपूर। तो इसी शुभकामना के साथ कि आपके लिए वाहन बहुत ही उत्तम रहे, मैं आपसे विदा लेता हूं। मिलते हैं इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।